BEST PHARMA STOCK की कंपनी जो बनाती है paracetamol tablet. दोस्तों आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल Vivek Rana Stocks पर दिल से। अगर आप चैनल में नए हैं तो मेक श्योर चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल को दबाना ना भूलना। और साथ में आप हमें टेलीग्राम ग्रुप हमारा नीचे आपको लिंक मिल जाएगा, उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, ज्वाइन कर लीजिए। तो दोस्तों जैसे आपने टाइटल सुन लिया है, जी हाँ दोस्तों बात करूँगा एक और pharma stock की जो बेसिकली ये दवाइयाँ बनाती है paracetamol, बहुत प्रकार की दवाइयाँ बनाती है, लेकिन मेनली जो इनका काम है paracetamol tablet बनाती है। दोस्तों आपको पता है कोविड सिचुएशन जो आपका चल रहा है आजकल, तो इसमें ये दवाई ही सबसे कारगर है अभी तक। तो भाई डेफिनेटली रोज़ाना आप मेरे ख्याल से इस कैप्सूल को अपने घर में देखते होंगे या आप मेडिकल स्टोर से इसको बाय करते होंगे। अगर आप इस आ, मेडिकल दवाई को बाय करते हो तो डेफिनेटली भाई मेरा मानना है आपको इस pharma stock में भी थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। और जिसमें जिस कंपनी की मैं बात कर रहा हूँ, कल परसों की न्यूज़ है, कंपनी के मालिकों ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है। तो दोस्तों कंपनी को कंपनी के मालिकों ने ही हमें इशारा कर दिया है कि भाई ये जो पैनी स्टॉक है, अभी पैनी स्टॉक के आसपास अभी ट्रेड कर रहा है, मात्र तेरह रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है, ठीक है। ये जो पैनी स्टॉक है, ये स्टॉक आपका एक मल्टी बैगर स्टॉक बन सकता है फ्यूचर में, ठीक है। तो डेफिनेटली भाई इस वीडियो को अंत तक देख लेना। जिस स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ प्लीज़ प्लीज़ बोलना बोलना चाहूँगा वीडियो अंत तक देख लेना और लास्ट में डिसाइड करना कि आपको स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना है या नहीं करना है। और कुछ भी पसंद आएगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करके आप मोटिवेट कर सकते हो। साथ में अगर आप वीडियो को शेयर करते हो फेसबुक में तो डेफिनेटली भैया इस संडे को एक क्लास होने वाली है फ्री ऑफ कॉस्ट। मैं चाहता हूँ आप लोग उसमें एनरोल करो, ठीक है, ताकि आप सीख पाओ कि सपोर्ट रजिस्टेंस से इंटरडे में कैसे ट्रेडिंग की जाती है। तो डेफिनेटली आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हो वीडियो को शेयर करके, और शेयर करने के बाद हमें इंस्टाग्राम में मैसेज कर देना, ठीक है भाई। दोस्तों आप देख सकते हो, बात करूंगा इस स्टॉक के बारे में, बीएसई में लिस्टेड pharma stock है, ठीक है, BEST PHARMA STOCK ये बन के उभर सकता है, जो करंटली करंटली तेरह रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। और दोस्तों बोल देना चाहता हूँ इस कंपनी के बारे में, वीडियो अंत तक देख लेना। कंपनी के प्रॉफिट के बेसिस में क्या स्टॉक मैं आपको दे रहा हूँ, नहीं, सिर्फ एक टेक्निकल बाउंस। और जैसे आपको बताया फार्मा सेक्टर आप बहुत डिमांड में है, और साथ में दोस्तों कंपनी का जो चार्ट पैटर्न है काफ़ी मुझे पसंद आ रहा है। और मुझे लगता है पर्सनली अगर स्टॉक ने आपका सत्रह रुपये का रजिस्टेंस ब्रेक कर दिया तो स्टॉक आपको काफ़ी बड़े टारगेट दिखा सकता है। तो डेफिनेटली स्टॉक को रडार में रख सकते हो। अब क्वेश्चन आता है कि सर सी एम पी मतलब करंट मार्केट प्राइस में स्टॉक को बाय करा जाए। दोस्तों ये ये ना आप अपने आप से पूछना, ठीक है, कि आपको बाय करना चाहिए नहीं करना चाहिए। अगर मैं आपकी जगह होता तो शायद मैं इस पर इन्वेस्टमेंट नहीं करता, ठीक है। मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि बहुत लोगों ने नीचे कॉमेंट करके इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा था, ठीक है। तो अगर आप भी चाहते हो कि आपके स्टॉक का रिव्यू करूँ तो डेफिनेटली नीचे कमेंट कर दो, उसके ऊपर वीडियो बन जाएगा। अगर बात करते हैं स्टॉक के चार्ट की, तो दोस्तों मैक्स चार्ट स्टॉक हमें बता रहा है कि ये स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी बढ़िया है, ठीक है। एक अच्छा खासा हायर हाइस का पैटर्न बन रहा है जो हमें डेफिनेटली बता रहा है कि स्टॉक आपका आराम से पचास साठ रुपये जा सकता है, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन आता है कि सर आप मतलब आप जो लोग बाय कर रहे हो, क्या आप किस पॉइंट ऑफ व्यू से स्टॉक को बाय कर रहे हो, मात्र एक या दो महीने के लिए बाय कर रहे हो या एक से तीन साल के लिए बाय कर रहे हो? तो ये क्वेश्चन अपने आप से पूछना। अगर आप तीन साल से लेके पाँच साल के अवधि के लिए स्टॉक को बाय करना चाहते हो तो डेफिनेटली आप बाय करके होल्ड कर सकते हो, लेकिन आपको स्टॉप लॉस लगाना पड़ेगा। ये लास्ट स्विंग जो आपको दिख रहा है ये पाँच रुपये और सात रुपये के आसपास का अपना आपका स्टॉप लॉस रहेगा और टारगेट स्टॉक के काफ़ी बड़े निकल के आ सकते हैं। तो मतलब आप बोल सकते हो जो हमारा स्टॉप लॉस रहेगा फिफ्टी परसेंट के आसपास रहेगा और जो हमारा रिवॉर्ड रहेगा कम से कम भैया आप वन टू थ्री का रिवॉर्ड लेके चलिए। मतलब आप समझ गए वन टू थ्री का मतलब क्या होता है, आ, कम से कम डेढ़ सौ परसेंट का टारगेट जिसको आने में टाइम लग सकता है। तो डेफिनेटली भाई स्टॉक को ऑब्जर्वेशन में रख सकते हो। ये सिर्फ चार्ट के बेसिस में बोल रहा हूँ, कंपनी के प्रॉफिट इतने शानदार नहीं है इसलिए बोल रहा हूँ, सब कंपनी के बाद प्रॉफिट भी देख लेना। और अगर आप सोच रहे होंगे सर आप ये स्टॉक दे क्यों रहे हो, दोस्तों देखिए जैसे आपको पता है मैंने आपको पास में बहुत सारे स्टॉक्स रिकमेंड किए, सजेस्ट किए, बाय करने की सलाह उसे मैं नहीं देता हूँ और उन सभी स्टॉक्स में हमें अच्छी रिटर्न आ रही है अभी, ठीक है। मुझे लगता है पर्सनली ये स्टॉक भी मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है चार्ट पैटर्न के हिसाब से और मुझे लगता है स्टॉक आपको एक अच्छा प्रॉफिट मार्जिन देके जा सकता है। जैसे आपको पता है स्टॉक आज भी आपका ट्वेंटी परसेंट के आसपास अप था। स्टॉक में क्या न्यूज़ चल रही है ये तो मार्केट के आ, इसके मैनेजमेंट की तरफ से कोई न्यूज़ नहीं आई है, लेकिन मुझे जो समझ आता है ये न्यूज़ दोस्तों ये निकल के आती है कि प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है दो दिन पहले, मतलब लास्ट मार्च के क्वार्टर में, इसलिए स्टॉक में इतना अच्छा वॉल्यूम के साथ स्टॉक लगातार ऊपर जा रहा है। मैं आपको दिखाता हूँ स्टॉक की लेटेस्ट न्यूज़ ताकि आपको थोड़ा आसानी हो जाए समझने में, और ये भी दिखाऊंगा मैं क्यों कह रहा हूँ कि कंपनी PARACETAMOL बनाती है। तो देख लो एक बार, आप देख सकते हो मैंने इनकी वेबसाइट में विजिट किया है आ, विस्टा, विस्टा फार्मास्यूटिकल्स का। आप अगर ध्यान से देखोगे तो दोस्तों देख सकते हो ये कौन कौन सी टैबलेट बनाती है या वो मैन्युफैक्चर करती है। दोस्तों आप देख सकते हो इनके पास नॉन यूएस मार्केट की भी है। अगर ध्यान से देखो दोस्तों उसमें PARACETAMOL और बहुत सारी टैबलेट्स है जो आपके घर में रोजाना यूज़ होती है, ठीक है। मैं आपको सीधा PARACETAMOL दिखाता हूँ दोस्तों, आप देख सकते हो ये कंपनी ये TABLET भी करती है कामकाज इसके ऊपर। तो दोस्तों डेफिनेटली जैसे आपको पता है PARACETAMOL की आजकल कितनी डिमांड है, इसलिए मैं कह रहा हूँ भाई इस कंपनी में आप डेफिनेटली इन्वेस्टमेंट करके भूल सकते हो। क्यों भूल सकते हो दोस्तों? क्योंकि कंपनी के कंपनी के मालिकों ने होल्डिंग बढ़ाई है। अगर कंपनी के मालिक होल्डिंग बढ़ा रहे हैं तो भाई कुछ ना कुछ बड़ा फ्यूचर में हो सकता है, इसलिए बढ़ा रहे हैं। और ऑलमोस्ट तीन साढ़े तीन परसेंट के आसपास का जंप दिखाया है होल्डिंग में। साढ़े तीन परसेंट काफ़ी बड़ा नंबर होता है। अभी आपको दिखा देता हूँ होल्डिंग कैसे और कैसे बढ़ाई गई है। मैंने आपको बताया दोस्तों एक pharma stock है ये जो बीएसई में लिस्टेड कंपनी है। मैं आपको दिखा देता हूँ उसकी लेटेस्ट न्यूज़ ताकि आपको थोड़ा आसान हो जाए समझने में। दोस्तों आप देख सकते हो बीस अप्रैल की एक खबर है, ठीक है। आज की डेट आपकी बाईस अप्रैल चल रही है। बीस अप्रैल के आसपास इनका जो क्वार्टर एंडेड है मार्च, उसके शेयर होल्डिंग पैटर्न रिवील हुए हैं। नहीं दोस्तों माफ़ करना है, सोलह अप्रैल की खबर है, ठीक है। तो सोलह अप्रैल की खबर है, मैं आपको दिखाता हूँ आप पैटर्न में क्या दिखाया गया है। मैं सीधा नीचे लेके चलता हूँ शेयर होल्डिंग पैटर्न ताकि आपको थोड़ा ईजी हो जाए समझने में। दोस्तों आप देख सकते हो आपके सामने है स्क्रीन में, कंपनी के सितंबर में थर्टी वन परसेंट के आसपास प्रमोटर की होल्डिंग थी, दिसंबर में सेम थी, लेकिन दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे मार्च आते आते पैंतीस परसेंट के आसपास का जंप देखने को मिला, मतलब पैंतीस परसेंट के आसपास होल्डिंग हो गई। ऑलमोस्ट जंप अगर आप देखते हो तो साढ़े तीन परसेंट और तीन परसेंट के आसपास निकल के आता है। और दोस्तों माल ये मालिकों ने आपके पब्लिक से बाई किया है, पब्लिक की होल्डिंग कम हो गई, मालिकों की बढ़ गई। तो दोस्तों डेफिनेटली आप स्टॉक को में रख सकते हो, लेकिन अब आपको एक बेस्ट एंट्री ढूंढनी है स्टॉक में बाय करने के लिए। क्या ये अच्छी एंट्री मिल रही है आपको? उसके लिए आपको चार्ट को एक बार रिव्यू करूंगा तो डेफिनेटली चार्ट का जो रिव्यू पोर्शन होगा उसको देख के पक्का चले आना कि हमें एंट्री कब करना है, स्टॉप लॉस क्या टारगेट क्या है। ठीक है भाई, अब आपको लेके चलता हूँ कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस की तरफ कि भैया हमें कंपनी प्रॉफिटेबल है ये तो दिखाओ, अगर नहीं होगी तो हमें ज़्यादा बड़ा अमाउंट इसमें इन्वेस्टमेंट नहीं करना, एक टेक्निकल बाउंस में हमें इससे एग्जिट कर जाना है। तो दिखा देता हूँ आपको, देख सकते हो मैंने कंपनी के बारे में खोल रखा है, चालीस करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है, ग्यारह रुपये के आसपास अभी चल रहा है, मतलब ग्यारह से आपका बोल सकते हो चौदह रुपये ट्रैवल कर चुका है, तेरह रुपये के आसपास। और मैं बात करता हूँ कंपनी के और क्या अच्छा है तो सब नीचे लेके चलता हूँ। कंपनी अपने बुक से काफ़ी सस्ते में मिल रही है, ठीक है, और प्रमोटर होल्डिंग अभी इंक्रीज़ हुई ऑलमोस्ट साढ़े तीन से परसेंट से ऊपर, ठीक है। तो डेफिनेटली दोस्तों एक अच्छा साइन ये निकल के आता है। और बात करते हैं कंपनी के प्रॉफिट्स की, तो आप देख सकते हो कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स खोल रखे, दिसंबर के कंपनी की सेल्स ना मात्र थी, मात्र अड़तीस लाख की सेल्स थी, ठीक है, और कंपनी की सेल्स लगातार गिर रही है। अगर बात करते हैं प्रॉफिट की, दोस्तों देख सकते हो कंपनी को एक नेगेटिव अर्निंग हुई है। नेगेटिव अर्निंग के बावजूद कंपनी के जो मालिक है, ऑनर्स है, अपनी होल्डिंग बढ़ा रहे हैं, तो उसका कुछ ना कुछ तो मतलब और तात्पर्य निकल के आता है, ठीक है। अब मालिकों को पागल कुत्ते ने नहीं काटा है कि वो अपनी होल्डिंग बढ़ाएंगे, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। कुछ ना कुछ तो मैनेजमेंट में या कंपनी के अंदर सुधार हो रहा है, इसलिए वो अपनी होल्डिंग बढ़ा रहे हैं। देख सकते हो कंपनी के मैंने ईयर ऑन ईयर बेसिस के प्रॉफिट खोल रखे हैं। कंपनी की सेल्स लगातार ठीक ठाक थी पहले तो, अब कंपनी की सेल्स दोबारा से ऊपर जाने लगी है। एफ आई नाइनटीन में इकतीस करोड़ के आसपास की सेल्स थी, एफ आई ट्वेंटी में बाईस करोड़ के आसपास की सेल्स थी, और कंपनी की जो करंट टी टी एम सेल्स आप बोल सकते हो काफ़ी लो है, ठीक है। अगर बात करते हैं कंपनी के नेट प्रॉफिट की, तो आप देख सकते हो कंपनी को लगातार दो आ, लगातार दो सालों में प्रॉफिट लॉस ही हुआ और इस बार भी लॉस ही हुआ है। अगर बात करता हूँ कंपनी के पहले की परफॉर्मेंस, तो दोस्तों आप देख सकते हो कंपनी पहले प्रॉफिटेबल थी, आपको छोटा मोटा प्रॉफिट देते रहती थी। दोस्तों क्या हमें स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? तो दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ कि हमें स्टॉक में इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं करनी चाहिए और क्यों चलनी चाहिए, ठीक है। दो रीजन दूंगा, आप डेफिनेटली इसको देख सकते हो। दोस्तों आप देख सकते हो कंपनी के जो रिजर्व है लगातार बढ़ रहे हैं और कंपनी के जो डेट है थोड़ा सा कम हुआ है, ग्यारह करोड़ के आसपास का डेट है, और शेयर होल्डिंग पैटर्न मैंने आपको बता ही दिया है, ठीक है। आप पब्लिक की जो होल्डिंग है ज़्यादा है इसमें और प्रमोटर की होल्डिंग अभी इंक्रीज़ हुई है, एक यही अच्छा फैक्टर निकल के आता है। तो दोस्तों आप देख सकते हो मैंने इसका चार्ट खोला हुआ है। अब हम बात करेंगे स्टॉक में हमें इन्वेस्टमेंट करना है या नहीं करना है और क्यों करना है। दोस्तों देखिए, पहली बात तो मुझे जो मानना है, ये स्टॉक अभी आपका ऑल टाइम लो के आसपास ट्रेड कर रहा है, तो टेक्निकली हम स्टॉक को बाय कर सकते हैं। प्रॉफिट के हिसाब से कंपनी को बाय करना चाहिए। दोस्तों देखिए, प्रॉफिट हमेशा ध्यान रखना, ठीक है। ये ना एक बिहाइंड द सीन स्ट्रेटजी होती है, ये शायद आपको कोई रिवील नहीं करेगा। कंपनी का अगर अभी लॉस हो रहे हैं, ध्यान रखना बात को, कंपनी अगर अभी लॉस मेकिंग है, लेकिन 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 अगर पास में कंपनी ने पास में कंपनी ने प्रॉफिट शो किया है बुक्स में, ठीक है, और प्रॉफिट लगातार बढ़ रहे थे, तो डेफिनेटली अगर पास में कंपनी प्रॉफिट में थी और बीच में आप बोल सकते हो कि इसका स्लोप डाउन आ गया, तो समझ जाना कि फ्यूचर में कंपनी का फ्यूचर ब्राइट है। क्या बोला, पास में अगर कंपनी प्रॉफिट में थी प्लस, ठीक है, बीच में अगर उसका स्लो डाउन आ गया मतलब कंपनी के लॉस हो रहे हैं माइनस, ठीक है। और अगर और ये दोनों अगर दोनों चीज़ें होती है और करंटली कंपनी अभी लॉस में चल रही है, लेकिन मेरा मानना है दोस्तों फ्यूचर में कंपनी अच्छा काम करती है। मैंने ऐसे बहुत सारे एग्जांपल दे रखे हैं, तो मुझे लगता है पर्सनली ये स्टॉक ना फ्यूचर में आउट परफॉर्म कर सकती है, ठीक है। उसके बेसिस से मुझे लगता है आप स्टॉक को बाय करके चल सकते हो। लेकिन भाई बाय करने की जो एंट्री प्राइस होगी, अगर आपको स्टॉक ग्यारह रुपये और दस रुपये के रेंज में मिलता है तो ठीक है, आप स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करके लगा सकती हो, ठीक है। लेकिन दोस्तों अगर ध्यान रखना, अगर आपने स्टॉक को बाय करके बैठे हुए, बहुत लोग मुझे ख्याल, मेरे ख्याल से बैठ रखे होंगे, तो दोस्तों आप देख सकते हो ये एक सपोर्ट एरिया बन रहा है स्टॉक का, ट्रेंड लाइन। तो हमारा जो स्टॉप लॉस जाएगा यही स्टॉप लॉस जाएगा आपका आठ रुपये के आसपास का, ठीक है। अगर स्टॉक में आपने एंट्री कर ली है बहुत लोगों ने, तो आप क्या करोगे, ये पंद्रह रुपये के आसपास का रजिस्टेंस एरिया है, तो पंद्रह रुपये के आसपास आप डेफिनेटली एक बार प्रॉफिट बुकिंग करोगे। अगर आपने पंद्रह रुपये के आसपास प्रॉफिट बुकिंग नहीं किया तो स्टॉक नीचे भी आ सकता है। अगर स्टॉक को आपको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना है तो आप क्या करोगे, जब तक ये पंद्रह रुपये के ऊपर, ये आपको पंद्रह दिख रहा है, इसके ऊपर वीकली कैंडल क्लोज नहीं कर देता है, आप स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड मत करना, ठीक है। अगर इसके ऊपर क्लोज कर देता तो भाई हमारा जो टारगेट है बीस रुपये और तीस रुपये के भी निकल के आते हैं, ठीक है भाई। तो डेफिनेटली भाई मेरे हिसाब से स्टॉक का बाय करके चल सकते हो, लेकिन थोड़ा नीचे गिरे तो डेफिनेटली बाय करना, डिप बाय करना, ठीक है। और अपना मनी मैनेजमेंट को फॉलो कर लेना, ठीक है। तेरह रुपये के आसपास स्टॉक चल रहा है, अगर ग्यारह रुपये के आसपास मिलता है तो डेफिनेटली आप पैसा लगा सकती हो, ठीक है भाई। और बिफोर अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो भाई अपने फाइनेंशियल एडवाइजर सलाह ले लेना। ये मेरा खुद का गाइड था, इसलिए मैंने आपको अपडेट कर दिया। बहुत सारे लोगों ने नीचे कमेंट किया था तो मैंने एक रिव्यू के माध्यम से आपको बतला दिया कि भैया paracetamol tablet की डिमांड बढ़ रही है, तो मुझे लगता है स्टॉक के जो प्रॉफिट है डेफिनेटली फ्यूचर में अच्छा कर सकते हैं और ये स्टॉक का प्राइस डेफिनेटली रॉकेट होगा, ठीक है। तो भाई ऑब्जर्वेशन में रखो, रडार में रखो। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। अगर कुछ समझ आया तो लाइक कर देना और फेसबुक शेयर कर देना।